पेपर फोड़ के आना है, जो जो क्वेश्चन बता रहा हूं एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं जाना। मैं आपका भाई दोस्त educator of economics Love Kaushik स्वागत करता हूं आपका Commerce Wallah में। और दोस्तों आज की क्लास में indian economic development वाली किताब से 10 के 10 चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बता रहा हूं। जो जो चैप्टर आपके कोर्स में आ रहे हैं पेपर में प्री बोर्ड बोर्ड के लिए सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके सामने पेश किए जाएंगे, एक भी क्वेश्चन छोड़ के नहीं जा सकते आप, बस ध्यान रखना। तो पहला चैप्टर है Indian economy on the eve of independence, यानी आजादी के टाइम पर indian economy के क्या हालात थे। इस चैप्टर को अगर किसी बच्चे ने ढंग से स्टडी नहीं किया है ना तो वो मेरी बात सुन लो, पीछे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लिखे हुए हैं लेकिन मेरी बात पहले सुनो। इस चैप्टर में इंडिया के छह सेक्टर्स के बारे में बात की हुई है, छह सेक्टर की कंडीशन, छह में से मैं आपको गिना देता हूं। Agriculture sector, industrial sector, demography sector, infrastructure के बारे में बात की है, ऑक्यूपेशनल स्ट्रक्चर के बारे में और फॉरेन ट्रेड के बारे में। ये छह चीजें हैं, इन छह की छह चीजों के बारे में तीन तीन पॉइंट्स आपको याद करने हैं, तो मोस्ट ऑफ द चैप्टर आपका वहीं कंप्लीट हो जाएगा। तो एक क्वेश्चन इस चैप्टर से यह बनता है कि किसी भी एक सेक्टर की क्या हालत थी, उसके रीजन क्या थे, वो बताओ। तो पहला chapter Indian economy on the eve of independence, और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो ये छह लिखे हुए हैं ना, छह के छह क्वेश्चन हर सेक्टर के बारे में है। एग्रीकल्चर सेक्टर के क्या हालात थे, ऑक्यूपेशनल सेक्टर के क्या हालात थे, फॉरेन ट्रेड के बारे में बताओ, इंडस्ट्रियल सेक्टर के बारे में बताओ, डेमोग्राफिक प्रोफाइल के बारे में बताओ, इंफ्रास्ट्रक्चर के बारे में बताओ। तो एक याद करने का सही तरीका यह भी हो सकता है। और अगर आप सोच रहे हो कि सर इन क्वेश्चंस को आ, हम लिखेंगे या स्क्रीनशॉट लें, कोई जरूरत नहीं है। ये पूरी की पूरी चीज जो आपको यहां पर लिखी हुई मिल रही है वो नोट्स की फॉर्म में आपको PW की मोबाइल ऐप पे मिल जाएगी, और उस एप्लीकेशन का लिंक डिस्क्रिप्शन में गिवन है, आप आसानी से डाउनलोड कर सकते हो, तो कोई परेशानी वाली बात नहीं है। हर चैप्टर के पांच पांच छह छह सात सात क्वेश्चन बताऊंगा। जो फर्स्ट वाला चैप्टर है बस इसके चौदह यानी फोर्टीन क्वेश्चन बताऊंगा, ठीक है, क्योंकि इस क्वेश्चन को मैं एक ही सेगमेंट में डालता हूं और एक अकेला क्वेश्चन छह नंबर का आ सकता है कि indian economy के बैकवर्डनेस के रीजन क्या थे उस टाइम पर, यानी indian economy के खराब हालत के कारण क्या थे। भाई जो छह के छह सेक्टर है ना, इन सभी सेक्टर में कोई ना कोई प्रॉब्लम थी, ठीक है। तो अब डिटेल में चैप्टर के नहीं जा रहा हूं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताने बैठा हूं, आगे आ जाओ जी। फिर यही वाला question, what were the causes of backwardness या फिर stagnancy of Indian economy on the eve of independence. आजादी के टाइम में indian economy की स्टेगनेंसी, स्टेगनेंसी का मतलब होता है स्लो ग्रोथ, बैकवर्डनेस का मतलब होता है पिछड़ापन। क्या कारण थे उन चीजों के, यहां पर वो बताने हैं। और नेक्स्ट क्वेश्चन आठवें नंबर का, what was the focus of economic policies pursued by colonial government. Colonial government मतलब ब्रिटिश गवर्नमेंट की बात हो रही है। इसका मेन फोकस क्या था? जो भी पॉलिसी अंग्रेज बना रहे थे हमारे देश में, उनका मेन फोकस यह था कि अंग्रेजों के देश में कैपिटल इंडस्ट्री डेवलप हो जाए। ध्यान रखना, development of capital goods industry in the British country was the main focus of the economic policies pursued by the colonial government, ध्यान रखना। और What were the impact of these policies, in policies का इंपैक्ट क्या हुआ भाई? इसकी वजह से, क्योंकि अपने देश को वो भला करना चाहते थे, वहां पर वेलफेयर लाना चाहते थे, वहां पर खुशियां लाना चाहते थे, उस वजह से इंडिया को इन्होंने एक्सप्लोइट किया, इंडिया को रॉ मटेरियल का एक्सपोर्टर बना दिया और फिनिश्ड गुड का इंपोर्टर बना दिया। इसकी डिटेल में भी नहीं जाऊंगा, बस क्वेश्चन आपको बता रहा था। अगला शॉर्ट क्वेश्चन है, name some modern industries which were in operation in our country at the time of independence. आजादी के टाइम पे कुछ मॉडर्न इंडस्ट्री थी हमारे देश में? हाँ, टिस्को थी जो आजकल टाटा स्टील के नाम से जानी जाती है, कुछ सीमेंट इंडस्ट्री, कुछ पेपर इंडस्ट्री, छोटी मोटी इंडस्ट्री नाइनटीन फोर्टीज के आसपास डेवलप हुई है। अंग्रेजों के टाइम पर ज्यादा डेवलप नहीं हुई थी, एंड में डेवलप हुई थी, तो कुछ कुछ है। ये शॉर्ट क्वेश्चन है सारे के सारे जो अभी तक बताए हैं। लॉन्ग आंसर क्वेश्चन यही वाला है सातवें नंबर का, ठीक है, इसको लिख देता हूं लॉन्ग आंसर क्वेश्चन। बाकी सब शॉर्ट क्वेश्चन है तीन से चार नंबर के, और ये वाला एक नंबर का बनता है, इंडस्ट्रीज के नाम पूछता है, ठीक है, और एक नंबर के तो एमसीक्यूज आने वाले हैं। अब ये किसी ना किसी के अटैच हो के आ सकता है, कहीं ना कहीं तुम्हें फायदा देगा। अगला, what was the two fold motive, अंग्रेजों का टू फोल्ड मोटिव क्या था? एक दो फोल्ड मतलब दो मोटिव बताने हैं, ये लाइन बड़ी पॉपुलर लाइन है। इंडिया को रॉ मटेरियल यानी प्राइमरी गुड्स का एक्सपोर्टर बनाना और इंडिया को ही फिनिश्ड गुड का इंपोर्टर बनाना, यानी फिनिश्ड गुड अंग्रेजों की कंट्री से बनके इंडिया में आएगी और रॉ मटेरियल इंडिया से अंग्रेजों की कंट्री में जाएगा। ये मेन ऑब्जेक्टिव था। फिर the traditional handicraft industries were ruined, ruined बोल लो बर्बादी होता है इसका मतलब, जो भारत के हाथ से करने वाली इंडस्ट्री, हाथ से काम करने वाली इंडस्ट्रीज थी, हैंडीक्राफ्ट बोल लो, हैंडलूम इंडस्ट्री बोल लो, वो तबाह कर दी थी अंग्रेजों ने ब्रिटिश रूल के अंदर। क्या आप इस बात से अग्री करते हो? Do you agree? Yes, हम अग्री करते हैं। और क्या कारण है इसका भाई साहब? इसका मेन कारण है इंट्रोडक्शन ऑफ रेलवे और टैक्सेशन पॉलिसी। अंग्रेज क्या करते थे, बड़ी भेदभाव वाली टैक्स की पॉलिसी अपना रखी थी, उसको डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी बोलते हैं। इंडिया की हैंडीक्राफ्ट वाली चीजों पर बहुत ज्यादा टैक्स लगा देते थे और जो उनकी चीजें थी उन पर टैक्स कम लगाते थे कंपेरेटिवली, ठीक है। तो इंडिया की जो हैंडीक्राफ्ट से बनी हुई चीजें वो एक्सपेंसिव पड़ती थी लोगों को, तो लोग नहीं खरीद रहे थे, नहीं खरीद रहे थे तो ये बिक नहीं रही थी। दूसरा, रेलवे का इंट्रोडक्शन, अंग्रेजों की बिजनेस में, अंग्रेजों की गुड्स में, लेन देन में, एक्सपोर्ट इंपोर्ट में, ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प कर रहा था। इंडियन हैंडीक्राफ्ट को उन्होंने मना किया हुआ था। तो कश्मीर से कन्याकुमारी तक अगर हैंडीक्राफ्ट पहुंचाना होता था तो बहुत टाइम लगता था, लेकिन अंग्रेजों का सामान पहुंचाना होता था तो जल्दी पहुंच जाता था। तो फिर यही प्रॉब्लम थी। और कुछ मैन मशीन से कंपटीशन करना हाथ की बनाई हुई चीजों का मुश्किल काम था। तो देयर वर सम रीजंस, तीन पॉइंट इसके कर सकते हो। पहला मैंने बताया इंट्रोडक्शन ऑफ रेलवे, दूसरा बताया डिस्क्रिमिनेटरी टैरिफ पॉलिसी, तीसरा मैंने बताया, तीसरा रीजन थोड़ा सा दिमाग लगाने वाला है, competition from machine made products, ठीक है ना, अंग्रेज मशीन से सामान बनाते थे। तो तीन क्वेश्चन और इस चैप्टर के आएंगे। ये लिखा है what objectives did the British intend, intend मतलब जो वो चाहते थे, एक्सपेक्ट करते थे, to achieve through their policies of infrastructure development in India. Infrastructure अंग्रेजों ने डेवलप किया, मान गए इस बात को। उन्होंने इंडिया के अंदर telegraph, postal service, transportation, railway, कुछ पोर्ट्स बनाए, एडमिनिस्ट्रेटिव सेटअप किया, लेकिन उसका ऑब्जेक्टिव क्या था? क्या इंडिया को डेवलप करना चाहते थे? नहीं।
इनका मेन ऑब्जेक्टिव था कि अंग्रेज अपनी ही कंट्री का इकोनॉमिक इंटरेस्ट सर्व करना चाहते हैं, अपना ही भला चाहते हैं, इसलिए उन्होंने वो सब सेटअप किए। तो ये वाला ट्वेल्थ क्वेश्चन और फोर्टीन क्वेश्चन आपस में भिड़ रहा है। फोर्टीन क्वेश्चन बोल रहा है were there any positive contribution made by the Britishers in India, discuss करो। क्या अंग्रेजों ने, ब्रिटिशर्स ने कोई पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन दिया था इंडिया के लिए? हाँ दिया था, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर फैसिलिटी दी थी। लेकिन ये आंसर जब भी लिखते हैं ना, तब भी हम हमेशा लिखते हैं कि ये सब उन्होंने अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट को फुलफिल करने के लिए किया, इंडिया के भले के लिए नहीं किया। और बीच में क्वेश्चन रह गया, what do you understand by the drain of Indian wealth? Dada Bhai Naoroji ने कॉन्सेप्ट दिया था drain of Indian wealth during colonial period. ये अच्छा क्वेश्चन है, जिस स्कूल के टीचर्स बच्चों को चेक करना चाहते हैं कि उन्होंने डीप स्टडी की है या नहीं की है, वो ये थर्टींथ नंबर का क्वेश्चन दे देते हैं। ड्रेन ऑफ वेल्थ का मतलब होता है इंडिया की प्रॉपर्टी यानी इंडिया की वेल्थ को ड्रेन करके ब्रिटिश कंट्रीज तक लेकर गया। जैसे ड्रेनेज होती है ना वाटर की, वो बहा के ले जाते हैं, तो ये हमारी वेल्थ को लेकर चले गए। कैसे वेल्थ को लेकर चले गए भाई? इंडिया का जो ट्रेड सरप्लस होता था, एक्सपोर्ट इंपोर्ट करते थे इंडिया के सामान का, ये खुद अपने कंट्रोल में, तो खुद फायदा रखते थे। जो भी इंडिया, इसका मतलब ही समझा देता हूं मैं आपको अलग से ताकि आपका सही रहे सिस्टम। ये लो जी, जो भी इंडिया को एक्सपोर्ट इंपोर्ट से ट्रेड सरप्लस होता था, मतलब ट्रेड में जो फायदा होता था, इसका ये इस्तेमाल करते थे। पेन का कलर पतला करना पड़ेगा। जो भी फायदा मतलब ये ले रहे थे इंडिया से, इंडिया जब एक्सपोर्ट करता तो कुछ फॉरेन करेंसी कमा रहा होगा ना, उस पैसे का ये यूज करते थे जहां पर भी इनकी लड़ाइयां हो रही हैं, वॉर हो रही हैं, तो अपने वॉर एक्सपेंसेस में, यानी एम्प्लॉइज जो इनके सैनिक है उनकी ड्रेस के लिए, बम गोला बारूद खाने के लिए, या फिर अपने एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिशियल सेटअप के लिए, जो भी ऑफिस है इनके, उनकी सैलरी वगैरह इसी पैसों से दी जाती थी, या फिर कुछ इनविजिबल आइटम्स का इंपोर्ट कराते थे दूसरे देशों से, ठीक है ना। इंपोर्ट इनविजिबल आइटम मतलब सर्विसेज लेना, इंपोर्ट ऑफ इनविजिबल आइटम्स। ये तीन थे मेन, इन तीन रीजन की वजह से बोला गया है कि इंडिया की वेल्थ ड्रेन होके ब्रिटिशर्स को चलेगी, क्योंकि ये प्रॉफिट तो सरप्लस तो इंडिया का था, लेकिन फायदा उठाया अंग्रेजों ने। ये चौदह क्वेश्चन है। अब आते हैं सेकंड चैप्टर पे, indian economy ड्यूरिंग 1950 से 1990। सन 1950 से 1990 अगर आपको पढ़ना है अच्छे से चैप्टर, तो ये ध्यान रख लेना, इसमें चार चीजें आपको पढ़नी है। पहले नंबर पे इंडिया का एग्रीकल्चर सेक्टर, इसके अंदर लैंड रिफॉर्म्स वगैरह पढ़ने हैं, ठीक है, new agriculture policy, green revolution इसके अंदर आएगा। दूसरे नंबर पे इंडस्ट्रीज के बारे में पढ़ना है, तो यहां पर आईसीआर आएगा, आईपीआर आएगा, इंडस्ट्रियल पॉलिसी यहां पर पढ़ेंगे। और थर्ड नंबर पे फॉरेन ट्रेड के बारे में पढ़ना है। ये तीन चीजें पढ़ने से पहले आपको प्लानिंग कमीशन के बारे में पढ़ना होगा। इकोनॉमिक प्लानिंग इंडिया में 1951 में शुरू हो गई थी, ठीक है जी। ये चार चीजें तुम दिमाग में सॉर्ट करके चलोगे तो पता लग जाएगा चैप्टर नंबर 2 ये चार चीजों के आसपास घूम रहा है, ठीक है। अब यहां से कुछ क्वेश्चंस उठाए गए हैं। पहले नंबर का हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स क्या होते हैं, इनको मिरेकल सीड्स बोलते थे। ये बहुत कम टाइम में बहुत ज्यादा प्रोडक्शन कर देते थे बाय यूजिंग फर्टिलाइजर, पेस्टिसाइड्स और इंसेक्टिसाइड्स इसके साथ यूज होता था। थोड़े से एक्सपेंसिव थे, क्योंकि ये सीड्स बहुत एक्सपेंसिव थे तो अमीर लोग इसको खरीद पाते थे, तो अमीर लोग इसको खरीद पाते थे तो गरीब फार्मर, मार्जिनल फार्मर्स का फायदा नहीं होता था। तो सरकार ने सोचा कि मार्जिनल फार्मर्स को थोड़ी सी सब्सिडीज प्रोवाइड कर दी जाए। फिर सब्सिडीज के ऊपर डिबेट होने लग गया उस टाइम पर, तो सब्सिडीज का अलग क्वेश्चन बनता है। कहते थे कि सरकार सब्सिडीज देने लग जाएगी तो सरकार को लॉस हो जाएगा बजट में। फिर कुछ लोग कहते थे सब्सिडीज तो देनी ही चाहिए क्योंकि सीड्स बहुत एक्सपेंसिव है, ये सिर्फ अमीर फार्मर खरीद पाएंगे तो गरीब तो और गरीब हो जाएंगे, इनइक्वालिटी बढ़ जाएगी देश के अंदर, है ना। डिबेट था उनके अंदर सब्सिडीज का। तो सब्सिडीज का क्वेश्चन भी होता है। मार्केटेबल सरप्लस क्या होता है? एक होता है सबसिस्टेंस फार्मिंग। सबसिस्टेंस फार्मिंग का मतलब होता है जितना मुझे चाहिए उतना ही मैं प्रोडक्शन करूंगा। 10 किलो गेहूं मुझे चाहिए, 10 किलो गेहूं का ही प्रोडक्शन करूंगा। लेकिन अगर मैं 15 किलो गेहूं का प्रोडक्शन कर रहा हूं तो 10 किलो मैं अपने इस्तेमाल में ला रहा हूं, 5 किलो मार्केट में बेचूंगा। जितना मैं एक्स्ट्रा प्रोड्यूस कर रहा हूं वो मार्केटेबल सरप्लस है, 5 किलो, ठीक है ना। ग्रीन रेवोल्यूशन क्या होता है? एचवाईवी सीड्स का इस्तेमाल करना ताकि फूड ग्रेन का प्रोडक्शन बढ़ जाए। इंडिया में क्यों इंप्लीमेंट हुआ है ये ब्रीफ में एक्सप्लेन करो, why it is implemented in India. यहां पर क्वेश्चन इनकम्प्लीट है, ठीक है। इसके थोड़े से एडवांटेज और रिस्क भी बताने हैं। यहां पर क्या था एडवांटेज और डिसएडवांटेज। डिसएडवांटेज ये था कि ग्रीन रेवोल्यूशन में जो एचवाईवी सीड्स इस्तेमाल किए जाते थे वो थोड़े एक्सपेंसिव थे, तो सबके लिए अफोर्ड करना थोड़ा मुश्किल काम था यहां पर, तो यहां से इनइक्वालिटी बढ़ सकती थी, मतलब अमीर फार्मर इसको खरीद पा रहे थे। अब इसकी वजह से फूड ग्रेन का प्रोडक्शन ज्यादा हो गया, तो फूड ग्रेन की सप्लाई ज्यादा हो गई, तो फूड ग्रेन सस्ती हो गई, तो लोअर इनकम ग्रुप को भी इसका फायदा हुआ, ये इसका बेनिफिट है, ठीक है। अगला सब्सिडीज का क्वेश्चन है, while subsidies encourage farmers to use new technology, subsidies farmers को एनकरेज करती है कि नई टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करो, they are huge burden on government finance. लेकिन सब्सिडीज गवर्नमेंट के फाइनेंस यानी गवर्नमेंट के बजट के ऊपर एक बड़ा बोझ है। आप इस बात से एग्री करते हो इसकी यूजफुलनेस से? तो आपको यहां दोनों बातें बतानी है, फार्मर को फायदा क्या होगा सब्सिडीज का और सरकार को नुकसान क्या होगा, ठीक है। बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Explain how import substitution can protect in domestic industry. Import substitution का मतलब होता है जो चीजें हम फॉरेन कंट्री से इंपोर्ट कराते हैं वो उनसे इंपोर्ट ना करा के उसके जैसी चीज अपने देश में बना ले। एग्जैक्टली वैसी नहीं बन रही तो उसकी कॉपी बना लो देश के अंदर। पाकिस्तान ने भी इसको इस्तेमाल किया, इंडिया ने भी इसको इस्तेमाल किया। इसकी वजह से क्या होता है, जो डोमेस्टिक कंपनीज होती हैं उनको आगे बढ़ने का मौका मिल जाता है, पनपने का मौका मिल जाता है। फॉरेन कंपनी से कंपटीशन नहीं रहता तो आगे जल्दी बढ़ सकती है वो। अगला क्वेश्चन कि why and how was private sector regulated under the IPR 1956। Actually जो ये थी आईपीआर 1956, इसके अंदर इंडस्ट्रीज को तीन पार्ट में डिवाइड किया था। आईपीआर 1956 की फीचर्स आपको जाननी सबसे पहले जरूरी है। पहली फीचर, इंडिया की सारी इंडस्ट्रीज को तीन पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। पहली कैटेगरी में 17 इंडस्ट्री थी, दूसरी कैटेगरी में 12 इंडस्ट्री थी, तीसरी कैटेगरी में जितनी बच गई उतनी इंडस्ट्री थी, ठीक है, डिटेल में जाऊंगा नहीं। ये पहली फीचर है। दूसरी फीचर बोलती है कि जो भी, अ, स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज खुलेगी उसको सब्सिडीज मिलेगी, यानी गवर्नमेंट कुछ फायदा देगी। तीसरा, कोई भी रिमोट एरिया या बैकवर्ड एरिया में इंडस्ट्री खोलेगा उसको भी टैक्स के बेनिफिट्स मिलेंगे। तो ये कुछ बेनिफिट। चौथी फीचर थी कि कोई भी काम धंधा खोल लो, चाहे कहीं पे भी खोलोगे इंडस्ट्री, आपको लाइसेंस लेना ही पड़ेगा, बिना लाइसेंस के कोई काम धंधा नहीं खोल सकते, चाहे कैसा भी हो। चार फीचर्स थी इसकी, जो आपको तीन कम से कम इसकी याद रखनी है, ठीक है। तो यार ये सेकंड चैप्टर के क्वेश्चन। अच्छा अब मैं बताऊं, इसके अंदर कुछ चीज और भी बची है। यहां पर यार इकोनॉमिक प्लानिंग के लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव थे, लॉन्ग टर्म ऑब्जेक्टिव वो भी करने हैं आपको, मॉडर्नाइजेशन, इक्विटी, इकोनॉमिक ग्रोथ, ये वाले ऑब्जेक्टिव्स भी करने हैं आपको, ठीक है। तो एक क्वेश्चन फॉरेन ट्रेड से, एक इंडस्ट्रियल सेक्टर से, एग्रीकल्चर से, लैंड रिफॉर्म का भी कर सकते हो एक्स्ट्रा, मतलब इतने क्वेश्चन करने आपको जरूरी है ही है, हर हालत में छोड़ के नहीं जा सकते। अगला इकोनॉमिक रिफॉर्म्स यानी एलपीजी पॉलिसी के चैप्टर की बात हो रही है, तो यहां पर एलपीजी पॉलिसी की जरूरत क्या थी, 1991 में क्यों इकोनॉमिक रिफॉर्म लाए गए, पहला क्वेश्चन ये बनता है। फिर लिबरलाइजेशन क्या होता है, प्राइवेटाइजेशन क्या होता है, ग्लोबलाइजेशन क्या होता है, इन तीनों की डेफिनेशन और इन तीनों के अंदर क्या-क्या मेजर्स आते हैं, वो करने के बाद डब्ल्यूटीओ का रोल, डब्ल्यूटीओ क्या है यहां पर, फिर जीएसटी एक नया कॉन्सेप्ट जुड़ा है उसके बारे में जानना है। तो कुल मिला के एलपीजी की पॉलिसी न्यू इकोनॉमिक पॉलिसी थी, इसको ही बोलते हैं। इसका फायदा हुआ या नुकसान हुआ, ये बस इतना ही चैप्टर करना है आपको। और यहां पर आउटसोर्सिंग का क्वेश्चन ग्लोबलाइजेशन से आता है, यानी सारी बातें करने के बाद अगर ये रह गया तो गड़बड़ी है। इंडिया को इसका फायदा कैसे हुआ? आउटसोर्सिंग होता है कि थर्ड पार्टी को कुछ काम धंधा प्रोवाइड कर देना, जैसे कि कोई फॉरेन कंट्री से कंपनी इंडिया में आ रही है, मान लो एलोन मस्क लेकर आ रहा है कि टेस्ला की कार बेंगलोर इंडिया में बनेगी, तो कार की कंपनी बनाएगा वो बेंगलोर के अंदर, लेकिन कंपनी के अंदर सिक्योरिटी गार्ड की सर्विस चाहिए होगी, अकाउंटिंग की सर्विस चाहिए होगी, लीगल सर्विसेज चाहिए होगी, दूसरी और सर्विस चाहिए होगी, सारे बंदे अमेरिका से नहीं लेके आएगा, कुछ सर्विस वो इंडिया को देगा। तो जो इंडिया को सर्विसेज प्रोवाइड कर रहा है वो, तो इंडिया में काम धंधा एम्प्लॉयमेंट बढ़ रही है। This is called outsourcing. जब मैं कोई काम आउटसोर्स करता हूं, मतलब कि कुछ एक्टिविटीज किसी और को दे रहा हूं करने के लिए, ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट है। What was the need of economic reforms? Economic reform की नीड मतलब इसके कॉजेस बताने हैं, क्या क्या कॉजेस थे। फॉरेन एक्सचेंज का लेवल बहुत कम हो गया था इंडिया में, बीओपी डेफिशिट हो गया था, एडवर्स बैलेंस था, आ, और फिस्कल डेफिशिट बहुत ज्यादा बढ़ गया था, गल्फ क्राइसिस बोल सकते हो, इन्फ्लेशन बोल सकते हो, poor performance of public sector enterprises बोल सकते हो। देयर वर सम रीजंस, वो करने हैं। अगला, explain the measures taken in various sectors for the liberalisation. Liberalisation में कौन कौन से सेक्टर में मेजर्स लिए गए थे, यानी सुधार किए गए थे, वो बताने हैं। फाइनेंशियल सेक्टर में किया गया था, इंडस्ट्रियल सेक्टर में किया गया था, फिस्कल पॉलिसी मेजर्स थे, बैंकिंग सेक्टर मेजर्स थे, फॉरेन सेक्टर मेजर्स थे। पांच थे। जितने नंबर का क्वेश्चन हो उतने पॉइंट बताने हैं। तीन नंबर का हो तीन बताने हैं, चार नंबर का हो चार बताने हैं।
ठीक है ना। आगे इससे ऊपर का नहीं होगा। Discuss the positive impact of new economic policies का फायदा क्या हुआ ये बताना है, ठीक है। इकोनॉमिक ग्रोथ हो गई ऑब्वियसली, लेकिन इसकी क्रिटिकल इवैल्यूएशन नुकसान भी बता सकते हो कि एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ रेट तो बढ़ी है, लेकिन जितनी पहले बढ़ रही थी उतनी नहीं बढ़ी, आ, मतलब इंक्रीज इन एम्प्लॉयमेंट ग्रोथ कम हो गया। पहले टू पॉइंट समथिंग परसेंट से बढ़ रही थी, अब वन पॉइंट समथिंग परसेंट से बढ़ रही है। एग्जैक्ट डेटा आपको याद करने की जरूरत नहीं है। नुकसान भी इसके याद करने हैं। एग्रीकल्चर सेक्टर को इग्नोर कर दिया था कंप्लीटली यहां पर, यह भी इसका नुकसान है। तो लिखा है agriculture sector appears to be adversely affected by the reform process. Reform process में एग्रीकल्चर सेक्टर को नुकसान हुआ था, क्यों? क्योंकि उसको नेग्लेक्ट कर दिया था, सब्सिडीज हटा दी थी फर्टिलाइजर्स वगैरह पे, ठीक है, एक्सपोर्ट ओरिएंटेड इकोनॉमी बना दी थी, तो एग्रीकल्चर वाले भी उन चीजों पर फोकस करने लगे थे जिन चीजों का एक्सपोर्ट कर दिया जाता है। फूड ग्रेन पे कम फोकस कर रहे थे, कमर्शियल क्रॉप्स पे ज्यादा फोकस कर रहे थे, तो उससे फूड ग्रेन का प्रोडक्शन कम हो गया, फूड ग्रेन फिर फूड ग्रेन्स की रेट बढ़ गए। तो यहां पर था वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर शॉर्ट नोट, इसके फंक्शन वगैरह, जीएसटी क्या होता है, कब लॉन्च हुआ था, इसके क्या टाइप्स है, इसके ऊपर छोटे छोटे क्वेश्चन मैक्स टू मैक्स तीन नंबर के आ सकते हैं, इतने ज्यादा नहीं आएंगे इसके ऊपर। तो ये इकोनॉमिक रिफॉर्म्स का चैप्टर, यहां से तुम कोई भी क्वेश्चन कॉम्प्रोमाइज करके कतई नहीं जा सकते। जल्दी जल्दी बता रहा हूं। अब आएंगे ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन पे। भाई ह्यूमन कैपिटल और फिजिकल कैपिटल का अंतर, फिर ह्यूमन कैपिटल और ह्यूमन डेवलपमेंट का अंतर। अब यहां पर बता दूं, ह्यूमन कैपिटल से ब्रॉडर कॉन्सेप्ट है ह्यूमन डेवलपमेंट, ठीक है। फिर ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन के इंपॉर्टेंस, प्रॉब्लम्स यानी डिफिकल्टीज और सोर्सेस, इन तीनों में से एक क्वेश्चन पेपर में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। इसके बाद यहां पर छठे नंबर पे आप करके जाएंगे educational sector, education sector, education sector मत छोड़ के जाना, क्योंकि यहां से छोटा सा क्वेश्चन बनने के चांस रहते हैं। कुछ रेगुलेटरी अथॉरिटी की फुल फॉर्म करके चले जाना, जैसे कि यूजीसी की फुल फॉर्म क्या है, एनसीईआरटी की फुल फॉर्म क्या है, एआईसीटीई जो टेक्निकल एजुकेशन को कंट्रोल करती है, बेंचमार्क स्टैंडर्ड सेटअप करती है, इसकी फुल फॉर्म क्या है। अब आईसीएमआर मेडिकल वाली, इसकी फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। और इसमें एजुकेशन को कितने सेक्टर में डिवाइड किया हुआ है, प्राइमरी, सेकेंडरी और टर्शरी, ठीक है। और राइट टू एजुकेशन ये कब आया था, लाइक 2009 में, फिर इसका अपडेट भी हुआ है तो कब हुआ है, ठीक है, कौन सी कमेटी कब बैठी थी एजुकेशन से रिलेटेड, तो इसकी अचीवमेंट्स बेसिकली एजुकेशन सेक्टर की, ये आप कर सकते हो। छोटे छोटे क्वेश्चन यहां बन सकते हैं, बड़ा क्वेश्चन नहीं बनेगा एजुकेशन सेक्टर से। ह्यूमन कैपिटल फॉर्मेशन वाले चैप्टर में ये भी है। आगे बढ़ते हैं, रूरल डेवलपमेंट इन इंडिया के बारे में मैं यहां लिखूंगा कि रूरल एरिया में कौन कौन से की इश्यूज हैं, कौन कौन सी प्रॉब्लम चल रही है, आप उसको छोड़कर बिल्कुल मत जाना पहले नंबर पे। दूसरा, फॉर्मल, फॉर्मल छोड़ो, इंस्टीट्यूशनल और non institutional source of credit, institutional versus non institutional source of credit, इसके बीच में तीन, तीन डिफरेंस कर सकते हो।
इंस्टीट्यूशनल मतलब बैंक्स वगैरह के बारे में बात हो रही है, नॉन इंस्टीट्यूशनल मतलब informal source of rural credit है। इसके अंदर मनी लेंडर्स, जमींदार, कमीशन एजेंट वाला वगैरह, इन सब की बात होती है। फिर एग्रीकल्चरल मार्केटिंग का क्वेश्चन सबसे ठा इंपॉर्टेंट माना जाता है इस चैप्टर से। एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में आपको दो चीजें करनी है। एक, एग्रीकल्चरल मार्केटिंग में क्या प्रॉब्लम चल रही थी, बड़े-बड़े ट्रेडर्स मैनिपुलेट कर रहे थे फार्मर्स को, ठीक है, और इंफॉर्मेशन की गलत सप्लाई हो रही थी, रेट अलग चार्ज हो रहे थे। फिर गवर्नमेंट ने क्या किया, ये ज्यादा इंपॉर्टेंट है। गवर्नमेंट ने क्या किया, रेगुलेटेड मार्केट्स आई हैं यहां पर, ये वेरी इंपॉर्टेंट बोलता हूं इसको मैं। रेगुलेटेड मार्केट, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट, कुछ पॉलिसी मेजर्स लिए हैं, कोऑपरेटिव मार्केटिंग सोसाइटीज गवर्नमेंट ने बनाने को बोला है, तो यहां पर, ठीक है। और फिर आप इस चैप्टर में डाइवर्सिफिकेशन जरूर करके जाओगे। डाइवर्सिफिकेशन क्या होता है, इसके बेनिफिट्स, यहीं पर ही आपको व्हाइट रेवोल्यूशन और गोल्डन रेवोल्यूशन देखने को मिलेगा। और लास्ट में ऑर्गेनिक फार्मिंग। ऑर्गेनिक फार्मिंग क्या होती है, इसके एडवांटेजेस क्या है और इसके सामने चैलेंजेस यानी डिफिकल्टीज क्या है, प्लस पॉइंट्स और माइनस पॉइंट्स। डिफिकल्टीज मतलब लेसर यील्ड यहां पर होती है, मतलब जगह पर एक लिमिटेड जगह पर कम प्रोडक्शन होता है as compare to the conventional farming. और जो ये सामान ऑर्गेनिक फार्मिंग के द्वारा बनाया जाता है वो जल्दी पेरिशेबल होता है, जल्दी सड़गल जाता है, ठीक है, ये नुकसान। पांच टॉपिक्स है जिसपे आपको ज्यादा फोकस करना है इस चैप्टर के अंदर। बाकी एक छोटा सा पॉइंट बताऊंगा। तनवा की फुल फॉर्म आपसे एक नंबर में पूछ सकता है, तमिलनाडु एग्रीकल्चरल वुमेन या तमिलनाडु वुमेन इन एग्रीकल्चर, ठीक है, इसके बारे में पूछ सकता है, तो एक नंबर की। ये रूरल डेवलपमेंट का चैप्टर आप अपने दिमाग में ऐसे माइंड मैपिंग कर लो, कर लोगे आसानी से। अगला एम्प्लॉयमेंट का चैप्टर है, पॉवर्टी अभी लास्ट में बाद में लाऊंगा मतलब। तो एम्प्लॉयमेंट में सबसे इंपॉर्टेंट नरेगा 2005 में आया था, ठीक है, इसके एफर्ट्स, इसके बेनिफिट्स छोड़ के नहीं जाने हैं। और is it necessary to generate employment in the formal sector rather than informal? Formal में एम्प्लॉयमेंट जनरेट करना जरूरी है इनफॉर्मल से कंपैरिजन करें तो? जी हां, बिल्कुल जरूरी है, क्योंकि फॉर्मल सेक्टर में एम्प्लॉयमेंट के गवर्नमेंट लॉज के बेनिफिट लोगों को मिलते हैं। इनफॉर्मल सेक्टर में जो लोग काम करते हैं वहां पर गवर्नमेंट लॉज का बेनिफिट लोगों को नहीं मिलता, ठीक है, इसलिए और भी बेनिफिट्स हैं। Explain the measures taken by the government to reduce unemployment, ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बेरोजगारी को दूर करने के लिए सरकार ने क्या किया है, इसका आंसर बच्चे लिखकर आ जाते हैं। गवर्नमेंट ने जो जो प्रोग्राम बनाए हैं, पॉलिसी बनाई है, लेकिन असलियत में आपको इसके आंसर में लिखना है कि गवर्नमेंट ने दो तरीके के एफर्ट्स लिए हैं, एक डायरेक्ट एफर्ट्स, दूसरा इनडायरेक्ट एफर्ट्स। डायरेक्ट एफर्ट्स के अंदर गवर्नमेंट की खुद की रिक्रूटमेंट होती है, गवर्नमेंट कंपनीज के अंदर, पीएसयू के अंदर वो नौकरियां देती है। इनडायरेक्ट में दो बातें होती है, गवर्नमेंट ओपन मार्केट में सामान खरीदती है तो परचेज इन ओपन मार्केट, ताकि मार्केट में जो कंपनीज है उनका सामान बिकता रहे तो उनके अंदर नौकरियां बनी रहे। दूसरा ही इनडायरेक्ट में है ये पॉलिसीज मेजर्स लाइक नरेगा और दूसरी पॉलिसीज, ठीक है। फिर compare to urban women more rural women are found working why.
गांव के अंदर लेडीज ज्यादा काम करती है एज कंपेयर टू शहर, क्योंकि गांव के अंदर पॉवर्टी का लेवल ज्यादा है, ये बोल सकते हो आप। आ, ये सच में फैक्ट है, गांव के अंदर लेडीज ज्यादा इकोनॉमिक एक्टिविटी के अंदर एंगेज होती है, चाहे वो एग्रीकल्चर क्यों ना हो। जॉबलेस ग्रोथ क्या होती है, कैजुअलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स क्या होता है, इसके साथ साथ इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स भी करना है, यहां लिखा नहीं है भाई। कैजुअलाइजेशन के साथ इनफॉर्मलाइजेशन, इनफॉर्मल सेक्टर में एम्प्लॉइज की संख्या बढ़ना इनफॉर्मलाइजेशन ऑफ वर्कफोर्स होता है, ठीक है, ओके। फिर डिस्गाइज्ड और सीजनल अनएम्प्लॉयमेंट में difference, these are important question from this chapter, और कुछ फालतू का करने की जरूरत नहीं है, ये कर लोगे आपका काम बन जाएगा। अगला चैप्टर एनवायरनमेंट की बात हो रही है, तो यहां पर सस्टेनेबल डेवलपमेंट लास्ट वाला चैप्टर है, उसकी तीन स्ट्रेटेजी, तीन क्या चार कर लेना स्ट्रेटेजी आपके काम आएगी। फिर effluence trap, carrying capacity, absorptive capacity, इसको एसिमिलेशन कैपेसिटी भी बोलते हैं। तो इन तीनों के ऊपर नोट आपको आना चाहिए। हाँ, ग्लोबल वार्मिंग भी, ओजोन लेयर डिप्लेशन भी, पोल्यूशन भी इंपॉर्टेंट है, बट स्टिल ये ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यार यहां पर ना एक क्वेश्चन बनता है डाइकोटॉमी वाला, कि एनवायरमेंट की एक सीरियस प्रॉब्लम है डाइकोटॉमी। डाइकोटॉमी का मतलब होता है टू पार्ट्स में, यानी एक गरीबी और एक एफ्लुएंस, दो चीजें ऐसी है जिससे एनवायरमेंटल प्रॉब्लम बढ़ रही है। अब एफ्लुएंस क्या होता है सुन लो, मतलब भला करने निकले थे और नुकसान हो रहा है। सब लोग भला करने के चक्कर में ज्यादा प्रोडक्शन करने लगे हैं, फैक्ट्री में ज्यादा प्रोडक्शन करने के चक्कर में ज्यादा पोल्यूशन हो रहा है, ज्यादा पोल्यूशन हो रहा है, एनवायरमेंट को नुकसान हो रहा है। तो बढ़िया करने के चक्कर में नुकसान हो रहा है। एफ्लुएंस का मतलब होता है भला, ट्रैप का मतलब जाल, भले के जाल में फंस गए। और गरीबी की वजह से क्या है, जितनी ज्यादा पॉवर्टी होती है वो डिफॉरेस्टेशन करने लगते हैं, वो कुकिंग के लिए पेड़ वेड़ काटेंगे, जो जंगल का एरिया होगा वहां घर वगैरह बना लेंगे, गरीबी है भाई पैसे नहीं है घर खरीदने के, वहां बना लेंगे, तो वैसे ही इन्वायरमेंट का नुकसान कर रहे हैं। तो this question is very important, ये एनसीईआरटी का उठाया हुआ क्वेश्चन है, एग्जाम में आता है। यहां से क्वेश्चन में ये, ये चीज बड़ी इंपॉर्टेंट है। हाँ, जो ज्यादा इंपॉर्टेंट है मैंने आपको वो बताया, क्वेश्चन तो फिर यहां से कहीं से ही बन सकता है। अगला इंडिया चाइना पाकिस्तान चैप्टर को बोलूंगा, असलियत में चैप्टर का नाम है comparative development experience of India with its neighbours, लेकिन तीन ही नाम बोलता हूं, इस प्यारा सा ही नाम है। तो सबसे important, evaluate the various factors that led to rapid growth in the economic development in China. China में इकोनॉमिक डेवलपमेंट बहुत जल्दी क्यों हो गई उसके बारे में बताना है। चाइना में रिफॉर्म्स जल्दी हुए थे 1978 में बिना किसी प्रेशर के। फिर China's rapid industrial growth can be traced back to its reforms in 1978, do you agree? Yes agree. इसको एक्सप्लेन करो, इल्यूसिडेट। चाइना की ग्रोथ के बारे में बोलना है भाई, एक बात बता देता हूं, 1978 में चाइना में रिफॉर्म स्टार्ट हो गए थे। 1979 में चाइना में वन चाइल्ड नॉर्म स्टार्ट हुआ था जो कि 2016 में खत्म हो गया, ठीक है। और 1958 में चाइना में ग्रेट लीप फॉरवर्ड स्टार्ट हुआ था। 1966 से लेके 76 तक great proletarian cultural revolution start हुआ था। चाइना में भी फाइव फाइव ईयर प्लानिंग शुरू हो गई थी उन्नीस सौ तिरपन में। तो कुछ फैक्ट्स है जो आपको ध्यान रखने हैं चाइना से रिलेटेड, वही मेन क्वेश्चन बनेगा यहां से। इंडिया चाइना पाकिस्तान तीनों की कंपैरिजन आ सकती है किसी भी इंडिकेटर से रिलेटेड, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडिकेटर हो सकता है वो। मेन बताता हूं जिससे आएगी वो सुन लो।
डेमोग्राफी का कोई इंडिकेटर हो सकता है। डेमोग्राफिक इंडिकेटर का मतलब पॉपुलेशन से रिलेटेड, इसमें पॉपुलेशन डेंसिटी हो सकती है, सबसे मेन वही है, ठीक है। लाइफ एक्सपेक्टेंसी रेट हो सकती है। और ज्यादा डेटा आपको याद करने के लिए बोल नहीं रहा इस चैप्टर से, अगर क्वेश्चन आएगा तो टेबल बनी बनाई खुद दे देगा, आपको टेबल एक्सप्लेन करने के लिए बोलेगा, वैसे वाला क्वेश्चन आ सकता है, केस स्टडी आ सकती है इस चैप्टर से। आ, ऐसा पूछ लेगा इंडिया कहां कहां चाइना से पीछे है, या चाइना कहां कहां पाकिस्तान और इंडिया से आगे है, ऐसे कुछ पूछ लेगा। और हाँ, एक चैप्टर के लास्ट में क्वेश्चन दिया हुआ है, लिबर्टी इंडिकेटर क्या होता है, लिबर्टी इंडिकेटर, ये मत छोड़ के जाना, ठीक है ना। इतने क्वेश्चन कर लो आपका भला हो जाएगा। जो टॉपर्स होंगे तो वो जो बात मैं लिख रहा हूं उसको देख रहे होंगे, जो इंपॉर्टेंट में नहीं लिखी लेकिन अलग से मैं बता रहा हूं कि ये करनी जरूरी है। अब दो वो चैप्टर हैं जो सीबीएसई के सिलेबस से डिलीट हो रखे हैं लेकिन दूसरे स्टेट बोर्ड्स के सिलेबस में है, उन जैसे कि इंफ्रास्ट्रक्चर, इस बार के लिए बता रहा हूं भाई, सोशल इंफ्रास्ट्रक्चर और इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर में डिफरेंस जरूर करके जाना है, और इंफ्रास्ट्रक्चर की इंपॉर्टेंस, इंपॉर्टेंस ऑफ इंफ्रास्ट्रक्चर याद करनी है, ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और इसी के लिए लिखा हुआ है infrastructure contributes in the economic development of a country. Yes, contribute करता है, क्यों, उसकी इंपॉर्टेंस बता दो। फिर अगर क्वेश्चन आएगा तो पावर सेक्टर में क्या क्या चैलेंज है, बिजली चोरी हो रही है, स्टेट इलेक्ट्रिसिटी बोर्ड्स को लॉस हो रहा है, तो इसके challenges are also important. But सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट जो क्वेश्चन थे मैंने बताया, हेल्थ सेक्टर में जो प्रॉब्लम हो रही है, रूरल अर्बन डिवाइड वगैरह, मतलब शहर में ज्यादा हॉस्पिटल है, गांव में ज्यादा पॉपुलेशन है, हॉस्पिटल गांव में ज्यादा होने चाहिए, तो वहां पर उतनी अवेलेबिलिटी है नहीं। अच्छा, रूरल डेवलपमेंट में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भूल गया भाई, दिमाग में भी आया है, हाँ, यहां पर रूरल बैंकिंग का क्रिटिकल इवेल्युएशन ये भी करना है भाई, जितने बैंक होने चाहिए अभी तक उतने बैंक है नहीं, ठीक है, इनएडिक्वेट बैंक्स हैं। लास्ट में पॉवर्टी का चैप्टर, खैर ये चीज आपके किसी काम की है नहीं, ये चीज आपको नहीं करनी। पॉवर्टी के चैप्टर में आपको जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करना है वो बता रहा हूं, ये काम की नहीं है आपके, ठीक है, ये ऐसी लिख दिया यहां पर गलती से। पॉवर्टी के चैप्टर में एब्सोल्यूट और रिलेटिव पॉवर्टी जो मेजर्स हैं, एब्सोल्यूट वर्सेस रिलेटिव पॉवर्टी, उसका डिफरेंस आपको होना चाहिए। दूसरे नंबर पे आपको पता होना चाहिए पॉवर्टी लाइन का कॉन्सेप्ट, पॉवर्टी लाइन के कॉन्सेप्ट के ऊपर बहुत कमेंट्स आती है। छोटा सा जेल कॉस्ट ऑफ लिविंग के बारे में पता होना चाहिए, और पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स आपको याद होने चाहिए चार कम से कम। और फिर चौथे नंबर पे पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम्स, जिसको मैं पैप्स बोलता हूं, इसका क्रिटिकल इवेल्युएशन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस चैप्टर का है।
ठीक है, ये चीज भाई, ये indian economic development के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए हैं, ये जरूर करके जाना। मेरी तरफ से ऑल द बेस्ट है। अगर आप चाहते हो कि आपको सीबीएसई का सैंपल पेपर सॉल्व कराया जाए तो कमेंट सेक्शन में बता दो, वो भी लाइव में आके सॉल्व करा दूंगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। आ, जो भी आपको चीजें कराई हैं वो ढंग से कर लेना। अगर आपको लाइव सेशन चाहिए तो कमेंट सेक्शन में बता सकते हो, लाइव आके आपको सब कुछ बताऊंगा। तो जय हिंद, जय भारत, नमस्कार, धन्यवाद।